हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे CSK vs Kolkata के बीच में जो फर्स्ट आईपीएल का मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों ये इंडिया का फेस्टिवल है, हम सब क्रिकेट फैंस के लिए एक बहुत बड़ा, आप कह सकते हैं, एक हॉलीडे पैकेज है जो हमें आ, हर शाम में इंजॉयमेंट देता है। तो ये चीज़ है, आपको हम इस वीडियो में full analysis, full preview, full information लेके आए हैं बिल्कुल फ्री में। आप ये वीडियो पूरी देखना, आप इस मैच में अपनी टीम खुद से कॉन्फिडेंटली बना पाएंगे। ये वीडियो में आपको मैं इतनी इन्फो तो दे ही दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान देना, अगर आप कुछ सीखना चाहते हो तो पूरा वीडियो देखेगा, आपको किसी की टीम कॉपी करने की नीड नहीं पड़ेगी। चलिए अब एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि आफ्टर टॉस की सारी अपडेट हम अपने टेलीग्राम चैनल पर देते हैं। तो यदि अगर अभी तक आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो वहाँ जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है। अब जुड़ना कैसे है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में हमने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया है, आप उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल पर आ सकते हैं। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं दोस्तों, वानखेड़े स्टेडियम का ग्राउंड है। जनरली वानखेड़े स्टेडियम एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट होता है क्योंकि थोड़ी शॉर्ट बाउंड्रीज होती है। दूसरी बात, यहाँ पर उतना ज़्यादा बॉल टर्न नहीं होता है। लेकिन देखो, ये तो मैंने आपको इन शॉर्ट बताया। अगर आप डोमेस्टिक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देखेंगे तो 83 मैचेज में से सबसे ज़्यादा बार 30 बार 170 से लेकर 189 के बीच में स्कोर रहा है, 15 बार 190 पार, 190 के पार भी स्कोर गया है। यानी यहाँ पे स्कोरिंग ईजी होती है। अगर टीम खराब खेले तो हम कुछ नहीं कह सकते। रिसेंट फाइव मैचेस अप्रैल 2021 में यहाँ खेले गए थे आईपीएल के ही। आप देखेंगे यहाँ पे 191 बना था, चेज नहीं हो पाया था, स्पिनर्स ने 6, पेसर्स ने 5। यहाँ पे आरआर वर्सेस केकेआर का आप देखेंगे यहाँ पे एक सौ चौ-, एक सौ तैंतीस बना था, चेज हो गया था। उसके बाद यहाँ पे भी आप देखेंगे स्पिनर्स ने 9, पेसर्स ने 2। उसके बाद हम बात करें आरआर और आरसीबी के बीच में जो मैच खेला गया था, यहाँ पे एक सौ इक्यासी आरसीबी ने चेज कर लिया था, 177 चेज हो गया था। यहाँ पे आप देखेंगे 220, 202 बनाया था टीम ने, लेकिन चेजिंग टीम हार गई थी, ठीक है। कुल मिला के आप इसी तरीके से यहाँ पे भी देखेंगे 188, यानी ऑलमोस्ट हर पाँच मैच में एक मैच छोड़ दिया जाए जो कि यहाँ पे 130 वाला था, तो ऑलमोस्ट हर मैच में 170, 180 स्कोर बना है। विकेट्स कैसे गिरे हैं लास्ट पांचों मैच में आप देखेंगे, फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स ने 12, पेसर्स ने 18, सेकंड इनिंग में स्पिनर्स ने 12, पेसर्स ने 16। दोनों इनिंग की बात करें स्पिनर्स ने 24, पेसर्स ने 34 विकेट लिए हैं। यानी ऐसा नहीं है स्पिन को विकेट नहीं मिले। अब रीज़न क्या है स्पिन को विकेट मिलेगा, जैसे मैंने आपको बोला कभी-कभी ऐसा हुआ है कि चेजिंग वाली टीम हार गई है क्योंकि फर्स्ट इनिंग में अच्छा स्कोर बना है, तो सेकंड इनिंग में फिर स्पिनर प्रेशर में विकेट लेते हैं और कुछ स्पिनर को लोग हिट करने जाते हैं तो वो कैच उठ जाता है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम ये होता है स्पिनर्स को यदि थोड़ा सा भी, अ, अ, मिस टाइम हुआ तो वो कैच आ जाता है। तो उसका रीज़न है कि यहाँ पर आपको स्पिनर्स के भी विकेट्स दिख रहे हैं।
अब बाकी देखो बारिश के चांसेस है नहीं, ड्यू फैक्टर थोड़ा सा रहेगा, थोड़ा सा जैसा भी होगा कुछ इसके बारे में अपडेट आता है मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा। ओवरऑल अगर हम बात करें केकेआर और सीएसके के बीच में छब्बीस मैच हुए हैं, सत्रह सीएसके ने जीते हैं, बट ये चीज़ें उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। रीज़न मैं आपको बता दूं क्योंकि हर बार टीम चेंज होती है, टीम के प्लेयर चेंज होते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ थोड़ा सा ध्यान देते हुए चलना। टीम न्यूज़ की बात करें, मोइन अली अवेलेबल नहीं है, दीपक चहर अवेलेबल नहीं है, एलेक्स हेल्स ने अपना नाम खींच लिया है, अरुण फिंच अवेलेबल नहीं है और पैट कमिंस भी अनअवेलेबल है। दूसरी बात वहाँ से टीम साउदी भी अनअवेलेबल है क्योंकि वो भी अपनी नेशनल ड्यूटी पर हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी न्यूज़ अपडेट आता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। सीएसके की टीम की बात करते हैं, इनकी क्या प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। देखो गायकवाड़ ओपन करेंगे कॉनवे के साथ, फिर रॉबिन उथप्पा, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा। यहाँ पे अंबाती रायडू का जो बैटिंग पोजीशन है ये फिक्स नहीं रहता है, अगर इनको हिटिंग की ज़रूरत रहती है तो ये रविंद्र जडेजा, ब्रावो इन लोग को प्रमोट करते हैं, ठीक है। अभी तो कैप्टनसी रविंद्र जडेजा कर रहे हैं, धोनी ने कैप्टनसी से स्टेप डाउन कर दिया है, ठीक है, तो ये चीज़ है। उसके बाद शिवम दुबे हैं यहाँ पे जो इनकी टीम में ऐड हुए हैं। उसके बाद यहाँ से क्रिस जॉर्डन, तीक्ष्णा और एडम मिलने में से कोई एक खेलेगा, देश पांडे और जो है यहाँ से हैंगरकर में से कोई एक खेलेगा। तो अब इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन कौन है यहाँ से आप देखेंगे, गायकवाड़, कॉनवे, उथप्पा, रायडू, जडेजा एंड उसके बाद Dwayne Bravo and Chris Jordan. But यदि एडम मिलने खेलते तो वो भी अच्छा कर सकते हैं क्योंकि उनके पास भी एक्सपीरियंस है। आप कहेंगे धोनी को क्यों हमने वो टिक नहीं किया, बिकॉज धोनी की बैटिंग काफ़ी नीचे है एंड एम एस धोनी आप सभी को पता अपने टाइम के लेजेंड है। अभी इनकी टीम का बहुत टाइम से इन्होंने मैचेस नहीं खेले हैं, अब लास्ट आईपीएल ही खेले थे, तो ये ये इनको मैंने इसलिए बोल्ड नहीं किया। अब यहाँ पे देखो तीक्ष्णा और मिलने में से कोई एक खेलेगा। अब इनकी टीम दो स्पिनर के साथ जाएगी लाइक जडेजा और तीक्ष्णा, तो हो सकता है फिर मिलने ना खेले, और यदि इनकी टीम आ, मतलब आ, एक ही स्पिनर के साथ खेलेगी तो फिर मिलने खेल सकते हैं। इनके टीम के जो ओपन बॉलर है मिलने और देश पांडे और यहाँ से जो हैंगरकर में से जो भी आ, मतलब खेले वो डेथ में ब्रावो का मैं कंफर्म कह सकता हूँ, बाकी जॉर्डन और मिलने में से कोई एक जिसमें से ज़्यादा चांसेस जॉर्डन के हैं, ठीक है, क्योंकि जॉर्डन रिसेंट टाइम में थोड़े महंगे साबित हुए हैं तो हो सकता है मिलने को करवा ले डेथ में, इसलिए मैंने लिखा है क्योंकि मिलने को भी एक्सपीरियंस है डेथ में गेंदबाजी डालने का। अब आप प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हैं, लाइक जैसे एम एस धोनी है तो इनका आपने तीन सौ सैंतालीस मैच इन्होंने खेला हुआ है, टी ट्वेंटी तीन सौ छः इनिंग, छः हज़ार नौ सौ पैंतीस रन, चौरासी हाईएस्ट, अड़तीस की average. Recent form did not bat अठारह बारह अठारह डिड नॉट बैट. तो इस तरीके से आप सब प्लेयर का देख सकते हैं। अब मैंने कुछ प्लेयर्स के आगे ऐसे टिक के निशान लगाए हुए हैं, तो उसका मतलब आप ये समझो कि वो इंपॉर्टेंट स्टैट्स रखता है, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, ठीक है। जगदीशन खेलेंगे नहीं, ऋतुराज गायकवाड़ रिसेंट फॉर्म अभी एक इंटरनेशनल खेला था उसमें तो अच्छा नहीं था, लेकिन उससे पहले आप देखिए क्या फॉर्म था लास्ट सीजन, आपको पता ही है। अंबाती रायडू सत्ताईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं। डेवन कॉनवे चौवालीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। रॉबिन उथप्पा का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर, ट्वेंटी नाइन का एवरेज, लास्ट सीजन अपनी टीम के लिए काफ़ी मैच विनिंग नॉक खेला हुआ है इन्होंने। हरि निशांत खेलेंगे नहीं और सेनापति खेलेंगे नहीं। रविंद्र जडेजा अभी क्या फॉर्म में गुजर रहे हैं, मतलब इनको तो इंडियन टीम में भी प्रमोशन मिल रहा है, यहाँ पे आप कैप्टन बन गए तो ये एक मतलब शानदार खिलाड़ी। मोइन अली अभी अवेलेबल नहीं है इस मैच के लिए, दुबे खेलेंगे लेकिन थोड़ा एवरेज प्लेयर है, बाईस का एवरेज है, तैंतीस विकेट है, सिक्सटी नाइन मैच में। बाकी आप देख सकते हैं कभी कभार स्कोरिंग कर लेते हैं थोड़ा बहुत। ड्वेन प्रिटोरियस अनअवेलेबल है, मिचेल सेंटनर मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, खेलेंगे तो इंडियन कंडीशन में एक एवरेज ऑप्शन रहते हैं, फील्डिंग से थोड़ा बहुत पॉइंट्स दे सकते हैं। भगत वर्मा मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, हाँ ये लोग खेलने का चांसेस कम है, बट यदि खेल जाते हैं तो आप इनका स्टैट्स देखते हुए चलिएगा, या फिर मैं आपको टेलीग्राम पे वैसे भी अपडेट दे ही देता हूँ। ड्वेन ब्रावो इनकी टीम के सबसे एक्सपीरियंस और विकेट टेकिंग गेंदबाज, पाँच सौ इकहत्तर है, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। दीपक चाहर नहीं खेलेंगे, स्टार्टिंग के कुछ मैचेस मिस करेंगे, मिलने खेल सकते हैं। एक सौ इक्यावन विकेट है एक सौ छत्तीस मैच में, ये इनका रिसेंट फॉर्म है। क्रिस जॉर्डन रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे दो सौ बहत्तर विकेट है दो सौ चौंसठ मैच में। तीक्षणा अड़तालीस मैच में इक्यावन विकेट रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। उसके बाद देश पांडे, के एम आसिफ, ये लोग थोड़े से एवरेज, हालांकि देश पांडे ने फिर भी अच्छी खासी गेंदबाजी करी है। के एम आसिफ थोड़े से एवरेज, हंगरकर ने अभी क्या परफॉर्मेंस दिया है अभी आपने देखा होगा जो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप हुआ था, तो ये खेल सकते हैं। दो मैच में जीरो विकेट है लेकिन खेल सकते हैं। उसके बाद प्रशांत सोलंकी, इनका रिकॉर्ड मुझे इस चीज़ में काफ़ी अच्छा लगा लिस्ट में नौ मैच में इक्कीस विकेट और रिसेंट फॉर्म आप देखिए, हाँ टी ट्वेंटी एक ही मैच खेला है तो एक विकेट, अगर ये खेलते हैं ना तो ये एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। मुकेश चौधरी, सिमरा समरजीत सिंह, मुझे लग रहा है ये लोग खेलेंगे नहीं तो ज़्यादा बात करेंगे नहीं। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा या कोई न्यू प्लेयर खेलता है जिसके बारे में हमने डिस्कशन नहीं किया है तो हम आप आफ्टर टॉट डिस्कस कर लेंगे टेलीग्राम पर। बस आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। के के आर की बात करते हैं तो वेंकटेश अय्यर रहाणे के साथ ओपन करने वाले हैं, Shreyas Iyer, Nitish Rana, Sam Billings, Andre Russell, Sunil Narine, Mavi, Varun Chakravarthy, Umesh Yadav. अब इनकी टीम किसी एक प्लेयर के साथ और खेल सकती है। यदि इनकी टीम एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर या बॉलर के साथ खेलना चाहेगी तो वो खेलेगी, या फिर इनकी टीम चाहेगी तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ खेल सकती है। अब इनकी टीम जो एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर के साथ खेलेगी वो तो या तो करुणा रत्ने होंगे या नबी होंगे। बाकी अब इनकी टीम अगर उनके साथ खेलेगी करुणा रत्ने या नबी के साथ, तो इनकी टीम के पास ऑलरेडी ये, आ, ये चार ऑप्शन बॉलिंग के, एंड रसल पांचवें और छठे हैं वेंकटेश अय्यर। तो मुझे लगता नहीं ये लोग एक्स्ट्रा बॉलर के साथ खेलेंगे, बट देखते हैं क्या होता है, इसलिए मैंने वन मोर प्लेयर लिख दिया। इनके टीम के जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो है Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer, Nitish Rana, and Russell, Sunil Narine and Varun Chakravarthy. अब इनके जो ओपन बॉलर हैं उमेश यादव, शिवम मावी, डेथ में शिवम मावी लास्ट सीजन यही डेथ में आ रहे थे तो मोस्ट प्रोबेबली यही आने चाहिए। बाकी रसल है, भले रसल दो ओवर करें बट वो डेथ में करते हैं, और अगर रसल नहीं आते तो उमेश यादव से आप आ, आ, कर सकते हैं एक्सपेक्टेशन, बट बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है। अब इनकी टीम के स्टैट्स देखो, सैम बिलिंग्स चौबीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं, एक सिक्सटी सेवन का स्कोरिंग किया था बीबीएल में। शेल्डन जैक्सन मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, खेलेंगे और अगर खेल गए तो एक अटैकिंग बैट्समैन है, इनका वन थर्टी फोर, यहाँ पे सिक्सटी फाइव आप स्कोरिंग देख सकते हैं लिस्टे में। वैसे श्रेयस अय्यर का फॉर्म आप सभी अभी वाकिफ़ होंगे, इन्होंने अभी न्यूजीलैंड सॉरी श्रीलंका के अगेंस्ट क्या धूम मचाया। नीतीश राणा अट्ठाईस का एवरेज है, कभी कभार बॉलिंग डाल लेते हैं ओकेशनली और कभी कभार स्कोरिंग कर लेते हैं अच्छी खासी, थोड़ा बहुत हिटिंग करने के चक्कर में आउट हो जाते हैं कभी कभार। अरुण फिंच अवेलेबल नहीं है। रहाणे तीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म ये इन्होंने अभी जो चलता है डोमेस्टिक में इंडियन ट्रॉफी, सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी, उसमें स्कोरिंग किया, लेकिन कुछ खास मुझे लगा नहीं, ठीक है। आगे हम बात करेंगे क्यों नहीं लगा खास, ठीक है, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर की लिस्ट में आते हैं। बाबा इंद्रजीत मोस्टली नहीं खेलेंगे, प्रथम सिंह यदि खेलते हैं तो थर्टी थ्री का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। अभिजीत तोमर आप देख सकते हैं इनका तेरह का एवरेज, रिंकू सिंह तेईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है क्योंकि लास्ट तीन मैचेज में ये लिस्टे का मैचेज है तो वहाँ पे स्कोरिंग किया हुआ है। वेंकटेश अय्यर अभी इंडियन टीम में भी अच्छी फॉर्म में थे, काफ़ी मैच विनिंग नॉक खेला हुआ है, अड़तीस का एवरेज। रसल छब्बीस का एवरेज, तीन सौ चौवन विकेट। सुनील नरेन पंद्रह का एवरेज, चार सौ उनतीस विकेट, रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का है। मोहम्मद नबी यदि खेलेंगे थोड़े एवरेज प्लेयर इंडियन कंडीशन में, बाईस का एवरेज है। चमिका करुणारत्ने खेलेंगे तो फिफ्टी नाइन मैच में छत्तीस विकेट हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद अनुकूल रॉय मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, पैट कमिंस नहीं खेलेंगे, टीम सऊदी नहीं खेलेंगे, ये लोग अवेलेबल नहीं है। वरुण चक्रवर्ती लेग स्पिनर हैं, सैंतीस के मैच, सैंतीस विकेट में, सैंतीस मैच में अड़तीस विकेट हैं। शिवम मावी इकतीस विकेट हैं तैंतीस मैच में। उमेश यादव डेढ़ सौ मैच में डेढ़ सौ विकेट, एक सौ इक्यावन मैच में। अमन खान, रसिकदार ये लोग नहीं खेलेंगे मोस्ट प्रोबेबली। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाओ और जुड़ जाओ। अब एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान देना, यहाँ पे दो लेफ्ट हैंडर है, एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जडेजा है, ऑफ स्पिनर तीक्षणा यदि खेलते हैं तो। के के आर में देखेंगे तो left hander Venkatesh Iyer, left hander Nitish Rana, left hander Sunil Narine, इनके पास ऑफ स्पिनर की कमी नहीं है, एक तो नीतीश राणा भी है, सुनील नरेन भी है, उसके बाद लेग स्पिनर है चक्रवर्ती। तो ये हो गई आपको नोटेशन। अब हम बात करेंगे दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड। मैंने दोनों प्ले टीम वाइज हम बात करेंगे, पहले के के आर टीम की बात करेंगे। शेल्डन जैक्सन ना हेड टू हेड ना वेन्यू, इनका नहीं है रिकॉर्ड, सैम बिलिंग्स का भी नहीं है। Nitish Rana head to head में छब्बीस का एवरेज, हाँ जिसके नाम के आगे ऐसा टिक लगा है उसका हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड दोनों अच्छा है। जैसे कि नीतीश राणा छब्बीस का एवरेज, वेन्यू पे छब्बीस का, श्रेयस अय्यर चौबीस का एवरेज हेड टू हेड में, वेन्यू पे इनका तेईस का एवरेज है। उसके बाद रहाणे है बीस का एवरेज हेड टू हेड में, वेन्यू पे अड़तीस का एवरेज है, काफ़ी अच्छा खेलते हैं यहाँ पे। एरन फिंच का उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है ना बाबा इंद्रजीत का। इसके अलावा रसल का भी रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, छः मैच में तीन विकेट और ग्यारह मैच में आठ विकेट। नरेन का है सोलह मैच में बीस और नौ मैच में ग्यारह वेन्यू पे। नबी का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, अनुकूल रॉय का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं, करुणारत्ने तो खेले नहीं है, पैट कमिंस खेलेंगे नहीं, उमेश यादव एवरेज रिकॉर्ड, चक्रवर्ती पाँच मैच में पाँच और वेन्यू में दो मैच में तीन, शिवम मावी एक मैच में एक और तीन मैच में दो, ज़्यादा मैच खेले नहीं है, हेड टू हेड में तीन मैच में दो और वेन्यू पे एक मैच में ज़्यादा मैच खेले नहीं तो हम ज़्यादा जज कर नहीं सकते। टीम सऊदी खेलेंगे नहीं। चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से हम बात करें तो गायकवाड़ बावन की एवरेज है हेड टू हेड में और वेन्यू पे तेईस का एवरेज, कॉनवे खेले नहीं है। उथप्पा तीस का एवरेज है वेन्यू पे, तेईस का एवरेज है हेड टू हेड में। रायडू हेड टू हेड में चौबीस और वेन्यू पे बीस का एवरेज है, काफ़ी ज़्यादा मैचेस खेले हुए हैं यहाँ पे ये। मोइन अली खेलेंगे नहीं। जडेजा थर्टी नाइन का एवरेज हेड टू हेड में अट्ठारह विकेट के साथ एंड वेन्यू पे सत्रह मैच में इक्कीस के एवरेज से रन और चौदह विकेट। एम एस धोनी का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया हेड टू हेड में थर्टी नाइन का एवरेज और वेन्यू पे बाईस का एवरेज, लेकिन अभी क्या है कि उतना ज़्यादा इनको मैच प्रैक्टिस है नहीं। जगदीशन का रिकॉर्ड है नहीं कुछ खास। ब्रावो का रिकॉर्ड अच्छा है, ट्वेंटी नाइन का एवरेज अट्ठारह विकेट और वेन्यू पे सत्ताईस का एवरेज है और इक्कीस विकेट है सिर्फ सोलह मैच में, तो ये काफ़ी अच्छा इंप्रेसिव है। उसके बाद सैंडर का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं, दुबे का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं, प्रिटोरियस तो खेले मतलब अभी है ही नहीं। दीपक चहर का रिकॉर्ड अच्छा है लेकिन खेलेंगे नहीं। एडम मिलने का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ज़्यादा मैच खेले भी नहीं है तो हम जज नहीं कर सकते। इसके अलावा नीचे किसी का रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं। बाकी कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाके जुड़ जाइए। बात करें दोस्तों हम प्लेयर बैटल की, तो धोनी को नरेन ने तिरासी गेंद में दो बार आउट किया, चवालीस रन देकर। ब्रावो को यहाँ पे रसल ने तिरसठ गेंद में चार बार, नरेन ने इकतालीस इकतालीस गेंद में तीन बार पंद्रह रन देकर। रायडू को नरेन ने साठ गेंद में चार बार, जडेजा को नरेन ने चौवालीस गेंद में दो बार, लेकिन चौवालीस रन भी दिए हैं। उसके बाद उथप्पा, उमेश यादव इनको दो बार आउट किए हैं उनतीस गेंद में। गायकवाड़ वरुण चक्रवर्ती से एक बार आउट हुए हैं तैंतीस गेंद में। दोस्तों वैसे तो प्लेयर बैटल इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि ऑलमोस्ट रन्स भी बने हुए हैं। आप देखेंगे ब्रावो को, ब्रावो ने रसल को भले चार बार विकेट दिया लेकिन सौ रन भी बनाए तिरसठ गेंद में, तो ये चीज़ बराबर हो जाती है फिर टी ट्वेंटी के खेल में। अब हम बात करते हैं यहाँ पे रसल, तो रसल को ब्रावो ने छः बार आउट किया लेकिन रन भी काफ़ी बनाए। फिंच खेलेंगे नहीं। नरेन की बात करें, ब्रावो ने छत्तीस गेंद में तीन बार आउट किया है, इकतालीस रन देकर। बिलिंग्स ने क्रिस जॉर्डन बिलिंग क्रिस जॉर्डन ने बिलिंग्स को पैंतीस गेंद में चार बार आउट किया लेकिन रन काफ़ी दिए। रहाणे को ब्रावो ने चौंतीस गेंद में दो बार आउट किया, इकसठ रन देकर। हाँ, उसके बाद जडेजा ने एक बार एक बार आउट किया है तीस रन देकर तैंतीस गेंद में। नबी ब्रावो से तीन बार आउट हुए तैंतीस गेंद में, लेकिन रन भी काफ़ी बनाए। नीतीश राणा, दीपक चहर खेलेंगे नहीं। जडेजा को जडेजा ने श्रेयस अय्यर को बावन गेंद में एक बार आउट किया लेकिन सैंतालीस रन भी बनाए और बावन गेंद में एक बार आउट करना उतनी बड़ी बात है नहीं। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो जल्दी से जाइए और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में ही आपको लिंक मिल जाएगा। हम बात करें safe captain vice captain for SL, ये आप सबका सबसे पसंदीदा सेक्शन जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देखें सबसे इंपॉर्टेंट रसल और जडेजा सेफेस्ट है, जस्ट बिकॉज दोनों का कंफर्म है कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। वी अय्यर का थोड़ा बैटिंग का श्योर नहीं है, लेकिन सॉरी बॉलिंग का श्योर नहीं है, लेकिन बैटिंग से ओपन करेंगे और काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, आप सभी को पता है फॉर्म में भी है। ऋतुराज गायकवाड़ भी ओपन करेंगे, बॉलिंग तो ये भी नहीं करेंगे, लेकिन खिलाड़ी काफ़ी अच्छा है क्योंकि कंसिस्टेंसी स्कोरिंग करने की क्षमता है। श्रेयस अय्यर का फॉर्म बहुत बेहतर और ये भी कंसिस्टेंट स्कोरिंग कर सकते हैं, अब तो कप्तान है, वन डाउन पर खेलना पसंद भी करते हैं। तो ये लोग स्मॉल लीग में बेस्ट है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। जी एल चॉइस में आपको किसे तैयार करना है, देखो एज अ प्लेयर आप किसे आ, आ, मतलब रेडी कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। एक तो रहाणे कोई नहीं लेगा, लेकिन हेड टू हेड तो है ही ठीक ठाक। इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है, लास्ट दो मैचेस में ठीक ठाक स्कोरिंग किया हुआ है टी ट्वेंटी में, लेकिन वो था कि मतलब लो लेवल का थोड़ा सा क्रिकेट था। नीतीश राणा को कोई लेगा नहीं, लेकिन ये बॉलिंग कर सकते हैं और अगर ये टिक गए थोड़ी देर तो एक बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं। रॉबिन उथप्पा को बहुत कम लोग ले रहे हैं, उनका फॉर्म अच्छा है, लेकिन दिक्कत ये कि थोड़ा सा टाइम हो गया क्रिकेट खेले हुए, इसलिए ग्रैंड लीग चॉइस में। Same thing goes for Rayudu, Rayudu को थोड़ा मौका नहीं मिलता, लेकिन अगर मौका मिलता है तो वो अच्छा निभाते हैं। शिवम दुबे क्या पता एक आध ओवर में विकेट निकाल ले तो फिर और ओवर मिल जाए, प्लस लास्ट में आके हिटिंग कर दे, तो ग्रैंड लीग में अच्छी पिक। शिवम मावी यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करे, मैंने फिर से यहाँ शिवम मावी लिख दिया, यदि इनकी टीम ऊपर लिखा हुआ है ऑलरेडी, शिवम मावी यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो दथ में आएंगे, बहुत कम लोग लेंगे लेकिन दथ में आ सकते हैं।
उसके बाद GL choices in sorry captain vice captain in GL, Devon Conway, Nitish Rana और नहार रहाणे, ये तीन को जरूर ट्राई करना है क्योंकि इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कोई नहीं ट्राई करेगा बिकॉज ऑफ uh, इनको तो लोग लेने से भी कतराएंगे। लेकिन आप जो एसएल वाले मैंने ऑप्शन बताया ये भी बेस्ट है, आप इनको भी ग्रैंड लीग में एज अ रोटेशन के रूप में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों हम ये बात कर रहे हैं माई फैब इलेवन ऐप पे। आप जिस भी फैंटेसी साइट पे खेलते हैं, आप तो बहुत सारी फैंटेसी ऐप आ गई हैं, तो आप उस पर अपनी टीम बना सकते हैं, कोई क्रिएट का इशू नहीं होगा, सेम टीम आप हर जगह बना सकते हैं क्योंकि अब हम हर फैंटेसी साइट का तो टीम दे नहीं सकते ना। तो बस आपको सेक्शन वाइज प्लेयर ध्यान देना है कि कौन सा प्लेयर किस सेक्शन से इंपॉर्टेंट है एंड आपको उसको पिक करना है। वैसे तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, आप इस वीडियो में इतनी इन्फो आपको मिल जाएगी, आप खुद से टीम बना पाएंगे। मेरी टीम आप जो है कॉपी ना करें, सिर्फ और सिर्फ एक सजेशन के तौर पर यूज़ करें। आपको किसी प्लेयर का कन्फ्यूजन है तो आप टीम देख के दूर कर लें। दूसरी बात, यहाँ पर आपको हर एक प्लेयर के बारे में समझाया जाएगा, तो प्लीज़ ध्यान देना। देखो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में दो ऑप्शन है, सैम बिलिंग्स और धोनी। धोनी को मैच प्रैक्टिस उतना ज़्यादा है नहीं, हालांकि धोनी अपनी टीम के लेजेंड है अपने टाइम के, लेकिन आप सभी को पता है अभी के लिए क्या है कि जिसकी टीम पहले बॉलिंग करे, पहले बैटिंग करे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अगर धोनी को आप लेना चाहते हैं तो उनकी टीम पहले बैटिंग करे तभी लेना, अदरवाइज सैम बिलिंग्स को मैंने इसलिए लिया क्योंकि धोनी हो सकता है डिमोट हो और सैम बिलिंग्स प्रमोट हो सकते हैं, चौथे या पाँचवें नंबर पर आ सकते हैं, तो मैंने इसलिए इनको लिया है। हालांकि धोनी आपको कीपिंग से अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। जैक्सन और जगदीशन शायद नहीं खेलेंगे। देखो यहाँ से श्रेयस अय्यर और गायकवाड़ तो आपके लिए मस्ट हैव पिक है, क्योंकि देखो श्रेयस अय्यर का जो फॉर्म है बहुत अच्छा और आप कप्तान है और वन डाउन पे ये काफ़ी पसंद करते खेलना, काफ़ी अच्छा खेलते हैं कॉन्फिडेंस के साथ। गायकवाड़ का फॉर्म काफ़ी अच्छा था लास्ट सीजन, इस सीजन तो अभी एक मैच खेला था इंटरनेशनल मैच, कुछ खास नहीं दिखाया था फॉर्म, लेकिन जिस टाइप के प्लेयर हैं कंसिस्टेंसी स्कोर कंसिस्टेंसली स्कोरिंग करने की क्षमता है हर मैच में, ठीक है। तो ये तो मस्ट है पिक। नीतीश राणा, देखो मैं आप इनको ये कहूँगा कि थोड़े से इनकंसिस्टेंट रहते हैं, एक टाइम पे ये ओपन भी करते थे लेकिन अभी टू डाउन आएंगे शायद क्योंकि रहाणे ओपन करेंगे, तो ये टू डाउन भी आते हैं और ऐसा है कि इनको आते ही शॉट्स मारना है, इसी वजह से ये थोड़ा सा कभी कभार विकेट फेंक देते हैं, बट ये थोड़े से इनकंसिस्टेंट इसीलिए रहते हैं, अदरवाइज ये अगर थोड़ा सा टिक गए ना तो उसके बाद लंबा स्कोर करने की क्षमता है। ऑफ स्पिन गेंदबाजी डाल सकते हैं लेकिन चांसेस कम है क्योंकि सामने वाले ऑलरेडी इनके पास ऑफ स्पिनर है जो कि है सुनील नारायण, पूरे चार ओवर डालेंगे। कॉनवे को लिया है, हालांकि देखो कॉनवे का सुपर स्मैश में आपने देखा होगा एक टाइम पे इनका 50 का एवरेज का 50 का एवरेज था और काफ़ी अच्छा खेलते हैं कॉनवे बैटिंग से, हम इनको कप्तान तक बनाते थे, ये विकेट कीपिंग भी करते हैं बट अभी धोनी है तो ये नहीं करेंगे। दूसरी बात कि डेवन कॉनवे इंडिया में नहीं खेले, आईपीएल जैसे लेवल पे वो नहीं खेले, तो मुझे नहीं पता कि किस एक्सपीरियंस से खेलेंगे, लेकिन प्लेयर टैलेंटेड है, मौका मिला तो बड़ा स्कोर करने का वो नहीं रखेंगे। चौवालीस का एवरेज है, ठीक है, अच्छा खासा बैटिंग कर लेते हैं। आपको सेफ जाना है तो आप नीतीश राणा या उथप्पा को ले लो, क्योंकि देखो उथप्पा का रिसेंट फॉर्म लास्ट सीजन काफ़ी अच्छा था और उथप्पा अच्छा खासा स्कोरिंग कर देते, बस कभी कभार ये भी जल्दी आउट हो जाते हैं, इनके साथ यही दिक्कत है। अदरवाइज रायडू, बस रायडू के साथ दिक्कत ये है कि इनकी बैटिंग डिमोट हो जाती है, कभी कभी जडेजा को ब्रावो को ये लोग प्रमोट कर देते हैं तो इनकी बैटिंग डिमोट होती है, बट अगर इनकी बैटिंग कंफर्म हो ना चौथे नंबर पर तो ये एक अच्छी ऑप्शन है क्योंकि कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं रायडू, ठीक है। अब यहाँ से मैंने जो सोच समझ के मैंने डेवन कॉनवे को ही लिया है। नीतीश राणा स्मॉल लीग में काफ़ी अच्छे option and Robin Uthappa as well as, ठीक है, स्मॉल लीग में ये दोनों और अच्छे ऑप्शन है।
इसके अलावा नीचे चलते फिंच अवेलेबल है नहीं, रहाणे, ये आपके लिए जीएल चॉइस है, डिफरेंशियल चॉइस। रीज़न इनका रिकॉर्ड अच्छा है, इस ग्राउंड पे काफ़ी अच्छे खासे मैचेस खेलने का एक्सपीरियंस है और रिसेंटली हालांकि ये टेस्ट मैच खेल के आए हैं और अभी मैक्सिमम ये जो है टेस्ट मैच ही खेलते हैं, तो इनका एक वो फ्लुएंट बन जाता है जिसकी वजह से टी ट्वेंटी अब एकदम से खेलेंगे तो किस टाइप का परफॉर्मेंस रहेगा ये कहना मुश्किल है। अदरवाइज जो रिकॉर्ड तो कहते हैं अच्छा प्लेयर है, लेकिन वही चीज़ कि फ्लुएंट बना हुआ है अभी टेस्ट क्रिकेट का, अब एकदम से टी ट्वेंटी में आएंगे तो क्या होगा नहीं होगा, इसलिए मैंने स्मॉल लीग में नहीं लिया, बट हाँ ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा। नीचे से मुझे लगता नहीं कोई प्लेयर खेलेगा, और खेलेगा तो मैं आपको फिर आफ्टर टॉस हम टेलीग्राम पे बात करेंगे, क्योंकि अभी आप कंफ्यूज होंगे बिना मतलब में। बाकी जो भी फाइनल अपडेट है ना मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। कमेंट सेक्शन में सबसे टॉप कमेंट में आपको मिल जाएगा। यहाँ से देखो जडेजा मस्ट है पिक, क्योंकि जब इंडियन टीम में को इनको प्रमोट किया जा रहा था तो अभी तो ये फिर भी अपनी टीम के कैप्टन है, तो सोचो चार ओवर पूरी गेंदबाजी प्लस इनकी अपने आप को भी प्रमोट कर सकते हैं और कभी भी फील्डिंग से कैचिंग वैचिंग का पॉइंट दे देते हैं, क्योंकि ये अच्छे फील्डर हैं। सेम अब हम बात करें वी अय्यर की, तो वी अय्यर का बॉलिंग का मेरे को उतना श्योर नहीं है, लेकिन आईपीएल में बॉलिंग करते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ओपन करते हैं, और लास्ट सीजन तो कंसिस्टेंटली स्कोरिंग भी की थी, और अभी इंडिया का जो श्रीलंका का मैच हुआ है उसमें लास्ट के कुछ मैचेज में अच्छी खासी पारी भी खेली, तो मस्ट है पिक। एंड रसल भले इनका फॉर्म थोड़ा इनकंसिस्टेंट रहता है, लेकिन मस्ट हैव पिक अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी डालेगी तो ये दो ओवर ही करेंगे और दो ओवर डेथ में करेंगे, और चार ओवर करेंगे तो फिर क्या ही बात है, ठीक है। उसके बाद सॉरी मोइन अली को मैंने लिया हुआ है, मोइन अली नहीं है यहाँ पे है सुनील नरेन, मोइन अली अवेलेबल नहीं है। सुनील नरेन को लिया है, ऑफ स्पिनर है, मैंने इनको इसलिए लिया है कि बैटिंग बैकअप देंगे, क्योंकि अब देखो दोनों टीम की स्ट्रेंथ सेम है, आप लोग जज नहीं कर सकते, तो चार ओवर गेंदबाजी रहेगी नरेन के पास और बैटिंग बैकअप रहेगा। खासकर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करे ना तो आप इनको ले लेना, ठीक है। सेकंड इनिंग में आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं, बट बैटिंग बैकअप देख के और चार ओवर गेंदबाजी देख के मैंने इनको लिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद नीचे चलते हैं तो दुबे एक आपके लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे ग्रैंड लीग में, क्योंकि दुबे को हो सकता है अगर एक दो ओवर अच्छा कर गए तो अगले ओवर भी मिल सकते हैं और फिर लास्ट में आके हिटिंग कर सकते हैं। कभी कभार ये कॉलिन डी ग्राउंडम जैसे प्लेयर है, कभी कभार वो अच्छा खासा खेल लेते हैं और कभी कभार अच्छा खासा फ्लॉप रहते हैं। मिचेल सैंटनर मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, प्रिटोरियस तो अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पे दो प्लेयर है, नबी और करुणारत्ने, इनमें से जो भी खेले देखो ये स्पिनर है और ये फास्ट गेंदबाज है, दोनों ही इंडियन कंडीशन में मुझे उतने अच्छे नहीं लगते हैं, एवरेज प्लेयर है, आराम से आप छोड़ सकते हैं, नीचे ये लोग खेलेंगे नहीं। और उसके बाद बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो देखो एक प्लेयर है डी ब्रावो जो कि मस्ट हैव पिक है, ठीक है। और उसके अलावा देखो क्रिस जॉर्डन मैं छोड़ सकता हूँ, यदि एडम मिलने की टीम पहले गेंदबाजी करे तो हो सकता है मैं एडम मिलने को ही लेके चले जाऊँ, सॉरी यहाँ पर जो है क्रिस जॉर्डन डेथ में आ सकते हैं, लेकिन क्रिस जॉर्डन का फॉर्म अच्छा नहीं है और इनकी टीम अगर सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करे तो क्रिस जॉर्डन थोड़ा सा रन बना सकते हैं फर्स्ट इनिंग में, तो वहाँ से थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा, इसलिए मैंने इनको ले रहा हूँ। बाकी आप एडम मिलने को भी रिस्क टेकिंग लेना चाहते तो ले सकते हैं, स्मॉल लीग में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पैट कमिंस और दीपक चहर तो अभी खेलेंगे नहीं। चक्रवर्ती लेग स्पिनर अपनी टीम के लास्ट सीजन काफ़ी इंप्रेसिव रहे थे, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फिर से अच्छा खेलें, इसलिए मैंने इनको लिया है विकेट टेकिंग स्पिनर। नीचे हम बात करें तो देखो टीम सऊदी खेलेंगे नहीं, मिलने का मैंने आपको बता दिया स्मॉल लीग में ले सकते हैं।
शिवम मावी, यदि यहाँ से कोलकाता की टीम पहले बॉलिंग करती है ना तो हो सकता है मैं चक्रवर्ती को निकाल के शिवम मावी को ले जाऊँ। थोड़ा डिफरेंशियल मूव रहेगा, लेकिन ये डेथ में आते हैं, लास्ट सीजन भी डेथ में आ रहे थे और अच्छा करके जाते हैं, तो इसलिए मैं इनको लेने की सोच रहा हूँ अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो, ठीक है। थोड़ा डिफरेंशियल रहेगा। तीक्षणा उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, ये रन रोकते हैं बस, इकोनॉमिकल रहते हैं, ठीक है। कैरम बॉल वगैरह का प्रयोग करते हैं, जिस टाइप का कभी-कभी अश्विन से भी आपको देखने मिलता है। और एक चीज़ और कि ये जो है तीक्षणा, ये इंडियन कंडीशन में कैसा खेलेंगे, क्योंकि इंडियन मैक्सिमम इंडियंस स्पिन को काफ़ी अच्छा खेलते हैं। हंगरकर यदि खेलते हैं यार तो देखो ग्रैंड लीग के काफ़ी अच्छे चॉइस, स्मॉल लीग में मैं अभी सजेस्ट तो नहीं करूँगा, लेकिन ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, क्योंकि अभी इस लेवल पे खेले नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं होगा। उमेश यादव एक्सपीरियंस्ड है, लेकिन ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है और फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं है, थोड़ा रन ज़्यादा पिटते हैं लेकिन विकेट निकालते हैं। देखो डेढ़ सौ मैच का एक्सपीरियंस है तो कहीं ना कहीं इनको थोड़ा बहुत तो फ़ायदा रहेगा। अब यहाँ पे देखो प्रशांत सोलंकी, देशपांडे, देशपांडे और यहाँ से जो मैंने आपको एक और प्लेयर बताया था हंगरकर, उनमें से कोई एक खेलेगा। देशपांडे भी डिसेंट बॉलर हैं, ख़राब नहीं है। उसके बाद हम बात करें पी सोलंकी, तो अगर खेलते हैं तो ये अच्छे बॉलर हैं, टैलेंटेड, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। और नीचे कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। तो एसएल का टीम कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए देखो आपके पास है रसल, जडेजा, उसके बाद यहाँ पे अय्यर, गायकवाड़ और वी अय्यर, इनमें से आप बना सकते हैं। मैं कैप्टन रसल को सोच रहा हूँ, वाइस कैप्टन जडेजा को। और यदि इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर मैं शायद जडेजा को कैप्टन कर दूं, या नहीं सॉरी, इनकी टीम अगर पहले बैटिंग करे या पहले बॉलिंग करे, रसल अच्छे रहेंगे, क्योंकि पहले बॉलिंग में डेथ में आएंगे और पहले बैटिंग में कभी भी प्रमोट हो सकते हैं। अच्छा ग्राउंड है बैटिंग के लिए, अच्छी हिट लगा सकते हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए आप इन दोनों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज को भी कर सकते हो, इन तीनों को भी। बट इनका क्या है कि बैटिंग बैकअप और बॉलिंग बैकअप दोनों, इसलिए मैं थोड़ा सेफ गया हूँ। बाकी आपकी चॉइस ग्रैंड लीग में आप नरेन को एज ए कैप्टन या वाइस कैप्टन या ड्रॉप भी कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जो मैंने आपको चॉइसेस बताए थे ना ग्रैंड लीग के और कुछ ग्रैंड लीग के स्मॉल लीग के, वो कैप्टन वाइस कैप्टन भी, तो वही चीज़ का यूज़ किया मैंने कॉनवे एज ए कैप्टन, बाकी V I R as a vice captain. बाकी एक जीएल स्पेशल मैं वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको सारी जीएल पे ही हम टिप्पणी करेंगे, तो वो वीडियो भी आपको बहुत जल्द देखने मिलेगी, ठीक है। तो जीएल के लिए ज़्यादा टेंशन मत लेना। और यहाँ पे ये स्मॉल लीग का टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा हम टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करेंगे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। तो जल्दी से आइए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, धन्यवाद।